दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. दोस्तों आपको जानकारी लग गई होगी कि दिल्ली में रहने वाले जो रोहिंग्या शरणार्थी हैं उनको लेकर जो विवाद था वह आज भड़क गया है। भारत सरकार में जो मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी साहब, उन्होंने एएनआई की रिपोर्ट का हवाला देकर जो है आज सुबह सुबह ट्वीट मार दिया, जिसमें उन्होंने दावा किया कि रोहिंग्या घुसपैठियों को भैया जी भारत सरकार सुविधाएं दे रही है, भारत सरकार बहुत अच्छा कर रही है। लेकिन दोस्तों वास्तव में हरदीप सिंह पुरी साहब ने मुद्दे की गंभीरता को समझने में नाकामी प्रदर्शित करी है। परिणाम स्वरूप जैसे ही कुछ घंटों के बाद भारतीय गृह मंत्रालय को पता लगा, उनके कान खरगोश की तरह खड़े हो गए और उन्होंने भी ट्वीट मार दिया कि भैया जी ऐसा कुछ नहीं होने वाला, हमने ऐसा कोई आदेश नहीं दिया है। और रही बात यह कि जहां पर ये रोहिंग्या घुसपैठिए रह रहे हैं उस जगह को, उस लोकेशन को डिटेंशन कैंप का दर्जा दिया जाना चाहिए। दुख की बात है दोस्तों ये कि जहां पर ये लोग रह रहे थे उस जगह को डिटेंशन कैंप का दर्जा अभी तक अभी तक नहीं मिला था। उल्टा दिल्ली सरकार रोहिंग्या घुसपैठियों को फ्लैट दे रही थी। तो दोस्तों सवाल उठता है कि आखिर दिल्ली सरकार को ऐसा क्या पड़ा था कि उन्होंने ये निर्णय लिया। तो यदि आप उसी एएनआई की रिपोर्ट को पढ़ें जिसका हवाला दिया था हरदीप सिंह पुरी साहिब ने, तो उस रिपोर्ट में साफ साफ लिखा हुआ है। दिक्कत क्या थी कि जिस जगह पर ये रोहिंग्या घुसपैठिए रह रहे हैं वहां पर आग लग गई थी। आग लगी तो वहां की जो दिल्ली की सरकार है उसने कहा कि भैया जी हम जो है कैंप सेटअप करेंगे, हम टेंट लगाएंगे आपके लिए। तो वो जो टेंट है उस टेंट का जो खर्चा है वो देती है दिल्ली सरकार। महीने का सात से आठ लाख खर्चा आता है सिर्फ उस टेंट का, और वो खर्चा भर रही है दिल्ली सरकार। दूसरे और बेहद सरल शब्दों में टैक्स पेयर के पैसे से उस टेंट का खर्चा भरा जा रहा है। भारतीय टैक्स पेयर के पैसे से उनको जो है टेंट मुहैया करवाया गया है। तो अब सवाल उठता है कि भैया जी वो सात लाख उस महीने का जो खर्चा है उसको कम कैसे किया जाए। इसके लिए उन्होंने निर्णय लिया था कि इन घुसपैठियों को ट्रांसफर कर दिया जाए फ्लैट में, जो कि गरीब लोगों के लिए बनाए जाते हैं। आर्थिक रूप से आप देखें तो आपका निर्णय कुछ और हो सकता है, लेकिन यदि व्यापक रूप से देखा जाए तो दिल्ली के जो चीफ सेक्रेटरी साहब हैं उन्होंने गलती नहीं की, उन्होंने बेवकूफी की भूल करी। उन्होंने यदि दिल्ली की सरकार उनको अस्थायी कैंप से स्थायी छत दे देती तो इसका मतलब क्या हो जाता है? इसका मतलब ये हो जाता है कि उनकी भारत में जो स्थिति है वो और मजबूत हो जाती। ना सिर्फ ये रोहिंग्या घुसपैठिए जो कि भारत में रह रहे हैं उनकी स्थिति सुधरती, बल्कि बांग्लादेश में रहने वाले और म्यांमार से भाग रहे जो भी रोहिंग्या घुसपैठिए हैं उनको प्रेरणा मिलती भारत में आने की। मतलब ये समस्या को सॉल्व नहीं कर रहे थे, ये समस्या को और भड़का रहे थे और बढ़ा रहे थे। दोस्तों भारत छोड़ दीजिए, यहाँ तक कि बांग्लादेश की सरकार, बांग्लादेश के नेता, बांग्लादेश के अधिकारी कहते हैं बार बार कि उनके यहाँ पर जितने रोहिंग्या घुसपैठिए हैं उनको वापस लौटाया जाना चाहिए म्यांमार में। जब बांग्लादेश यही कहता है, इसी बात की मांग करता है, यदि भारत भी ऐसा ही कहता है और करता है तो उसमें क्यों आसमान सर पर टूट कर गिरना चाहिए।
आप यदि टेंट दे भी रहे हो तो उस जगह को आप कम से कम डिटेंशन सेंटर तो घोषित कीजिए। आज जो भी है बवाल हुआ उसका यदि हम एक पॉजिटिव पॉइंट ढूंढना चाहें तो वो यही है कि कम से कम वह एरिया जहां पर ये लोग रुके हुए हैं अब वह डिटेंशन कैंप बन गया है। सरकारी कागजों में भी लिख जाएगा वह जो एरिया है वह डिटेंशन कैंप है, उसमें जो लोग रह रहे हैं वो घुसपैठिए हैं, शरणार्थी नहीं। विदेशी घुसपैठिए अगर भारत में रह रहे हैं तो उनका सबसे बढ़िया इलाज है कि उनको वापस उसी देश में लौटाया जाए। रही बात यह कि इन घुसपैठियों को शरणार्थी मान लिया जाए, इनको भारत में रहने की सुविधा दी जाए, तो भैया जी रहने की सुविधा आप किसी को भी दे लो। सवाल बड़ा यह है कि इसका खर्चा कौन देगा। भारत सरकार की जो मानवतावादी नीति है जिसके अंतर्गत वो कहीं श्रीलंका को, कहीं नेपाल को, कहीं भूटान पर पैसा उड़ाती रहती है, आखिर इसका खर्चा कब तक भारतीय टैक्स पेयर अदा करता रहेगा? बड़ा सवाल है यह। भारतीय टैक्स पेयर की कमर पर कितना बोझ और डाला जाएगा, सवाल है यह। इसलिए ये जो बात होती है कि दुनिया भर से रेफ्यूजी भारत में आए, उनका स्वागत किया जाना चाहिए। जिनको स्वागत करना है भैया जी तुम खर्चा दो ना, तुमको खर्चा देने से किसने मना किया है? भारतीय टैक्स पेयर की जेब क्यों कतर रहे हो आप? बड़ा सवाल है यह। अभी जबकि इन रोहिंग्या घुसपैठियों को छत नहीं मिली है तो भारतीय टैक्स पेयर सात लाख रुपए महीने का खर्चा दे रहा है उनको, ताकि उनको टेंट लग सके। मतलब अभी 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 भी वह घुसपैठिए अगर भारत में रह रहे हैं तो उसकी कॉस्ट भारतीय टैक्स पेयर के सर पे आ रही है। इसलिए जितना रहेंगे उतना भार पड़ेगा भारतीय टैक्स पेयर के ऊपर। हमारी उम्मीद है भारत सरकार से, कोर्ट से, न्यायालयों से कि भैया जी इन घुसपैठियों को लौटाओ, इन घुसपैठियों को इन्हीं के देश भेजिए ताकि भारतीय टैक्स पेयर को राहत मिले। सब लोगों को टैक्स बढ़ाना है, टैक्स कलेक्शन बढ़ना चाहिए, बात समझ में आ गई। भारतीय टैक्स पेयर जो पानी से लेकर हवाई यात्रा तक सब पर टैक्स अदा करता है, क्या उसका ये मांग करना गलत है कि ये जो टैक्स है उसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ उसकी भलाई के लिए किया जाना चाहिए? टैक्स पेयर टैक्स इसलिए देता है ताकि इसका इस्तेमाल उसके हित में किया जाए, ना कि उसको खर्च किया जाए दूसरे देशों से आने वाले घुसपैठियों को सुख सुविधाएं देने में। इसलिए दोस्तों भले ही विवाद हुआ, लेकिन उम्मीद है इस विवाद से हम सीखेंगे, हम जागेंगे और इन रोहिंग्या घुसपैठियों को सम्मान के साथ इनके देश वापस भेजा जाए। उसकी प्रक्रिया चालू है तो उसे और तेज किया जाएगा। यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।